हाय स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को electrical design drawing estimation first and second से कुछ रिलेटेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊंगा। चलिए, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा विद्युत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जाता है? अंडरग्राउंड सिस्टम द्वारा, ओवरहेड सिस्टम द्वारा, दोनों द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो इलेक्ट्रिकल पावर की बात कर लें तो ओवरहेड सिस्टम और अंडरग्राउंड सिस्टम दोनों के द्वारा हम ट्रांसमिट करते हैं। ओके गाइस, तो ऑप्शन नंबर आपका थ्री सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित में से किस ट्रांसमिशन लाइन की प्रारंभिक लागत अधिक होती है? Overhead transmission line, underground transmission line, दोनों की शुरुआती लागत लगभग समान होती है, इनमें से कोई नहीं है। तो आपके अंडरग्राउंड ट्रांसमिशन लाइन की जो इनिशियल कास्ट होती है वो अधिक होती है। ओके, देख लेते हैं, स्पष्टीकरण देख लो कि ओवरहेड का जो केबल है, केबल की तुलना में अंडरग्राउंड केबल दो से तीन गुना अधिक महंगा हो जाता है। जैसे जैसे वोल्टेज का स्तर बढ़ता है, इंसुलेशन की लागत बढ़ती जाती है, इसीलिए भूमिगत केबल कम और मध्यम वोल्टेज तक सीमित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उस केबल या कंडक्टर का नाम बताइए जो वितरक मतलब डिस्ट्रीब्यूटर को कंज्यूमर टर्मिनल से जोड़ता है। क्या कहलाता है गाइस? सर्विस मेंस, वितरक, फीडर। तो ऑप्शन नंबर आपका पहला हो जाएगा। ओके, सर्विस मेंस हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, which of <clears throat> which of the following materials are not use the transmission and distribution of electrical power. तो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन इलेक्ट्रिकल पावर में कौन से कंडक्टर यूज नहीं करते हैं? Copper, aluminium, tungsten, steel. तो आपका जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा टंगस्टन। टंगस्टन का हम यूज नहीं करते हैं। ओके गाइस, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। कॉपर हम यूज करते हैं, एल्यूमिनियम यूज करते हैं और स्टील भी यूज करते हैं। टंगस्टन का जो रेजिस्टेंस होता है वो हाई होता है, इसलिए इसका यूज नहीं करते हैं यहाँ पर। Okay guys, next question solve करते हैं। The usual span with RCC pole are चालीस से पचास मीटर्स, साठ से सौ मीटर, दो सौ तीन सौ मीटर, अस्सी से एक सौ पचास मीटर। तो ऑप्शन नंबर आपका फोर सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर अगला है, which of the following are constant of the transmission line. तो ट्रांसमिशन लाइन में क्या कांस्टेंट रहता है? ऑप्शन नंबर है inductance, capacitance, resistance, conductance, all of the above. तो क्या कांस्टेंट रहता है बताइए जल्दी। इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका सभी सही हो जाएगा। ठीक है, तो देख सकते हैं ए बी सी डी कह सकते हैं कि जो भी चीज़ें हैं आर एल सी सभी कांस्टेंट रहते हैं। ठीक है, primary the line constant are parameter that describe the characteristic of conductive transmission line. The primary line has the following constant: resistance per unit length, inductance per unit length, capacitance per unit length, conductance per unit length. Okay, all these constant are independent of frequency, therefore they are called primary constant, and these constant are measured by cons- considering both the wire of transmission line. Okay guys, तो ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, the phenomena of rising in voltage at the receiving end the open circuited or lightly loaded end is called as Roman effect, skin effect, corona effect या फ्रंट इफेक्ट। तो ऑप्शन नंबर आपका चौथा सही हो जाएगा। फ्रंट इफेक्ट में क्या होता है कि जितना हम सेंड करते हैं, जितना वोल्टेज, ठीक है, आउटपुट में क्या होता है उससे ज़्यादा हमें मिल जाता है, ठीक है, एंड में। ओके, इस फिनोमेना जो घटना होती है उसे बोलते हैं फ्रंट इफेक्ट। देख लीजिएगा, the phenomena of the rise of voltage at the receiving end and open circuited or lightly loaded transmission line is called as the front effect. Okay guys, the receiving end voltage becomes more than sending end voltage. कहने का अर्थ है कि जो रिसीविंग जहाँ वोल्टेज जो हमारा रहेगा, जो सेंडिंग कर रहे हैं, ठीक है, जहाँ से भेज रहे हैं, उससे ज़्यादा रहेगा। ओके, ठीक है।
नेक्स्ट नेक्स्ट पढ़ते हैं, low tension cable are meant for use up to one K V, five K V, ten K V, thirty three K V. तो ऑप्शन नंबर आपका पहला सही हो जाएगा, ठीक है, एक हज़ार वोल्टेज का यूज करते हैं लो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, the operating voltage of high tension cable is up to one से ग्यारह के वी, इलेवन के वी से ट्वेंटी के वी, इलेवन से thirty three K V, about thirty K V. तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा पहला वन से इलेवन के वी तक। ओके गाइस, चलिए स्पष्टीकरण देख लेते हैं। हाई टेंशन केबल का उपयोग थ्री फेज, ठीक है, मध्यम के लिए किया जाता है। इनमें से प्रत्येक कोर के लिए अलग अलग इंसुलेशन के साथ three core weld type cable use होते हैं। हाई टेंशन केबल के लिए पेपर इंसुलेटर प्रदान किया जाता है। हाई टेंशन केबल का ऑपरेटिंग वोल्टेज 11 केवी तक होता है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। सुपर टेंशन केबल का ऑपरेटिंग वोल्टेज वन से इलेवन के वी, इलेवन से thirty three K V, thirty K V, thirty three K V से सिक्सटी सिक्स के वी या सिक्सटी सिक्स के वी से ऊपर। तो ऑप्शन नंबर आपका <clears throat> दूसरा सही हो जाएगा, इलेवन से, ठीक है। थोड़ा जान लेते हैं क्या होता है। सुपर टेंशन केबल का उपयोग तैंतीस के वी के वोल्टेज लेवल तक किया जाता है। इससे आगे तीन प्रकार से क्लासिफाइड किया जा सकता है। तो पहले जो केबल है आपकी, ठीक है, ठीक है, एच टाइप रहती है, ठीक है, एच टाइप जो आपकी केबल रहेगी। दूसरी होती है एच एल, ठीक है, एच एल होती है। तीसरी है आपकी एच एस एल, ठीक है। तो ये जो आपके है सुपर टेंशन केबल का जो प्रकार होता है वो तीन प्रकार के होते हैं, H type, H L, H S L, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन की बात कर लें, पढ़ते हैं। एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल का ऑपरेटिंग वोल्टेज तक होता है ग्यारह के वी, तैंतीस के बी, छियासठ के बी, छियासठ के बी से ऊपर। चलिए आंसर कौन सा सही हो जाएगा, आंसर देखते हैं छियासठ के बी, ठीक है। तो तैंतीस के बी तक के वोल्टेज के लिए आमतौर पर थ्री कोर केबल का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इससे अधिक वजन और थ्री कोर केबल का आकार किफ़ायती और न व्यवहारिक है। Okay guys, extra high tension cable दो प्रकार की होती है, तेल से भरे केबल, ठीक है, ऑयल फिल्ड जिसे बोलते हैं, ऑयल फिल, ठीक है, केबल होती है, ठीक है, और गैस दबाव केबल, तो दो प्रकार की होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, भूमिगत केबल बिछाने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? सीधी सीधी बिछाने, ठोस सिस्टम, ड्राई इन सिस्टम, उपरोक्त सभी। तो चलिए देखते हैं कि चारों ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो सभी ऑप्शन सही हैं आपके। भूमिगत केबल को बिछाने के जो तरीके हैं देख सकते हैं आप कि सीधी तरह से डायरेक्ट हम बिछा सकते हैं, ठोस सॉलिड है, ड्राई इन सिस्टम है। तो जो डायरेक्ट बिछाने से वाली विधि है उसको पढ़ते हैं क्या होता है। इस विधि में 1.5 मीटर की खाई खोदी जाती है और ज़मीन से नमी के प्रवेश को प्रतिबंधित करने के लिए इसे महीन रेत की परत से ढक दिया जाता है। केबल को रेत बेल्ट के ऊपर बिछाया जाता है। इसके बाद केबल को रेत की दूसरी परत से ढक दिया जाता है। ओके गाइस, फिर केबल को यांत्रिक चोट से बचाने के लिए खाई को ईंटें या पत्थर से ढक दिया जाता है। मतलब दीवारें मतलब खाई बनाई जाती है, मतलब ऐसे कुछ बनाई, भाई गड्ढा खोदा जाएगा, उसके बाद आपकी जो बालू रहती है बालू डाल दिया जाता है, रेत डाल दी जाती है। उसके बाद केबल बिछाई जाती है। केबल के ऊपर से फिर जो दिमक वगैरह ना लगे उसके ऊपर से, इसके बाद ऊपर से केबल बिछाने के बाद फिर इसके बाद ऊपर रेत डाल दी जाती है, ठीक है। फिर इसके बाद जो दीवार उठ गई उसके बाद चटिया वटिया से ढक दिया जाता है या। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, <clears throat> ठीक है, कुछ पॉइंट है आप लोग पढ़ लीजिएगा। ड्राई इन सिस्टम की बात कर लें तो भीड़ भाड़ वाले स्थानों में जहां खाई खुदाई महंगी और असुविधाजनक होती है, भूमिगत केबल बिछाने की यह सिस्टम अक्सर अपनाई जाती है। केबल बिछाने की यह विधि छोटी लंबाई के केबल मार्गों के लिए सबसे अच्छी साबित होती है, जैसे कि कार्यशालाओं, रेलवे पुल क्रॉसिंग, सड़क क्रॉसिंग, जहां बार बार खुदाई करना महंगा या असंभव है। जो सॉलिड सिस्टम है उसको पढ़ लेते हैं।
इस विधि की लागत हाई होने के कारण भूमिगत केबल बिछाने की इस सिस्टम का प्रयोग शायद ही कभी किया जाता है। इस सिस्टम में केबल को खुले पाइपों या केबल मार्ग के साथ मिट्टी में खोदे गए कुओं में बिछाया जाता है। ट्रैफिंग कच्चा लोहा या उप, उपचारित लकड़ी का होता है और केबल बिछाने के बाद इसे विटामिन से भर दिया जाता है, बिटुन बिटुमिनस से भर दिया जाता है। इस पद्धति का लाभ यह है कि केबल यांत्रिक रूप से और मिट्टी में अशुद्धि के कारण होने वाले रासायनिक प्रतिक्रियाओं से सुरक्षित रहती है। ओके गाइस, इस विधि से कुछ नुकसान है। बिछाने और मरम्मत के लिए अधिक समय की आवश्यकता होती है। बरसात के मौसम बिछाने और मरम्मत का काम नहीं किया जा सकता। Okay guys, question number thirteen करते हैं। निम्नलिखित में से कौन केबल में गर्मी पैदा करने का स्रोत है? केबल इंसुलेशन में ढकता हुआ नुकसान, वेंडी की बात कर रहे हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, वो ऑप्शन की बात कर लें। कंडक्टर नुकसान, म्यान खो देना, ऊपर के सभी। तो इन चारों ऑप्शन में <clears throat> ठीक है, ऊपर एक तो सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर देखो, देखते हैं केबल नुकसान क्या है। एक केबल में यदि गर्मी उत्पन्न की दर गर्मी अपव्यय की दर से अधिक है तो केबल के तापमान में वृद्धि होगी। ओके, एक केबल में ऊष्मा उत्पन्न करने के तीन मुख्य स्रोत हैं। केबल इंसुलेशन में ढकता हुआ नुकसान, ठीक है, जो हम वेल्डिंग वगैरह करते हैं, ओके गाइस, उससे कुछ नुकसान हो जाती है। कंडक्टर नुकसान हो जाता है। ओके, तो ये आप लोग देख लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं <clears throat> चौदह, निम्नलिखित में से किस कारण से केबल को बहुत अधिक गर्म नहीं करना चाहिए? तेल अपनी चिपचिपाहट खो सकता है और ये उच्च स्तर से बाहर निकलता शुरू कर सकता है। तेल के विस्तार से म्यान फट सकता है।
आसमान विस्तार इंसुलेशन में रिक्तियाँ मतलब आ, आ, कह सकते हैं कि रिक्तियाँ पैदा कर सकते हैं जिससे आयनीकरण हो जाएंगी। आसमान विस्तार इंसुलेशन में गड्ढे पैदा कर सकता है जिससे आयनीकरण हो जाएगा। उपरोक्त सभी, तो ऑप्शन नंबर आपका ये सभी सही हो जाएंगे। ओके गाइस, आज यहीं पर बस इतना ही क्वेश्चन कराएंगे। ओके।